हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, तो आज हम इस कपड़े का रीयूज़ करेंगे। 20 बाय 19 इंचेस का ये टोटल कपड़ा है। और देखिए, मैंने यहाँ पे शॉपिंग बैग ली है नॉन वन की जगह पे, और ये भी मैंने 20 बाय 19 इंचेस का कट किया है। इसे स्टिच करके हमें जॉइंट कर लेना है। और दोस्तों, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए, ये स्टिच करके मैंने जोड़ लिया और थोड़ी सी जगह पे मैंने खुला रखा है। और ये देखिए, ऊपर का जो कपड़ा है मैंने उल्टा रखा है स्टिच करके, ठीक है। तो जब हम सीधा करें तो वो हमारा उल्टा ना रहे। और कॉर्नर पे छोटा छोटा कट लगाया ताकि सीधा करें तो अच्छी सी फिनिशिंग आए। और सीजर से आप कॉर्नर को इस तरीके से ठीक भी कर सकते हैं। और ऐसे बैग बनाना, कुछ बच्चों के लिए कपड़े बनाना, ऐसा आप सबको पसंद है तो कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अब देखिए, इसके ऊपर हम कर लेंगे टॉप स्टिच, ठीक है ना। तो इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। और फ्रेंड्स, हमारी फैमिली वन मिलियन तक पहुंचने वाली है, तो प्लीज़ जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली को बड़ी बना दीजिए। तो देखिए, इसे फोल्ड किया, फिर एक बार फोल्ड करके हमने मार्क कर लिया। यहाँ पे 4.5 इंचेस आ रहा है। दूसरी साइड भी सेम हमने वही किया और ऐसे क्रॉस में तिरछा लाइन कर लिया है। और ये सेम तरीका हमें दूसरी साइड भी करना है, तो वैसे आप भी कर लीजिए। और देखिए, ये जो बैग है उसमें आपको जिप की यूज़ करना ज़रूरी नहीं है, तो ये ऐसे स्टिच कर लीजिए, फिर ना इसे ऐसे पकड़िए। देखिए इस तरीके से, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे कर लीजिए। और फिर से हमने जैसे फोल्ड किया, एक बार और फोल्ड किया और सेंटर में मार्क कर लीजिए। और देखिए यहाँ पे हमने फोर पॉइंट किया, यहाँ पे भी फोर पॉइंट पे। अब दोनों मार्क को मिला लीजिए। यहाँ पे भी सेम वही तरीका करना है। देखिए ऐसे फोल्ड कीजिए, सेंटर में मार्क कीजिए और यहाँ पे जो नाप आ रहा है वो यहाँ पे कर लीजिए, ठीक है ना। तो ये देखिए, दोनों साइड हमने मार्क किया और वहाँ पे स्टिच कर लिया। इसे सीधा कर लीजिए, मतलब इसे ऐसे दबाइए इस तरीके से और यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लीजिए सीधा करने से पहले। तो उसके बाद ना ये सीधा हो गया है, आप देखिए उस प्रेस स्टिच करने के बाद। और नीचे बॉटम पार्ट कितना बड़ा है आप देख सकते हो। और अब हम दो स्ट्रिप ले लेंगे 17.5 बाय 3.5 इंचेस की। इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करते जाइए, सेंटर से फोल्ड कीजिए और हैंडल रेडी कर लीजिए। इसके अंदर अगर आपको नॉन वन डालना है तो डाल सकते हैं, जिससे मजबूत रहे। और इसे ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे स्टिच कर लीजिए, हैंडल को अटैच कर लीजिए। ये जो ऊपर कॉर्नर है, और देखिए कितनी प्यारी लग रही है। और ये सब्जी या कुछ भी लेने जाना है, मंदिर ले जाना है, तो ये बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही काम की है। तो आपको कैसी लगी बताना ज़रूर। और हम चलते हैं हमारे सेकंड आइडिया की ओर, और इसे ज़रूर से बताइएगा आपको कैसी लगी, और वीडियो को पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना। देखिए ये भी ब्लाउज पीस है जो मैंने लिया है, बचा हुआ था उसमें से मैंने कटिंग किया है। देखिए टेन बाय सिक्स इंचज़ का है ये।
इसके क्विल्ट कर लिया हमने ऐसे और फिर हमने क्या किया है, देखिए यहाँ पे थ्री फिंगर पे आपको दोनों साइड से मार्क कर लेना है। और आप बैग अगर सीख रहे हो, बैग या फिर सिलाई की शौकीन है और कुछ सीख रहे हो तो ऐसे छोटी छोटी चीज़ें बनाइए और अपना हाथ को बैठा दीजिए, फिनिशिंग आ जाएगी। 4.5 इंचेस की हमने जिप ले ली है और जिप के अंदर रनर डाल देंगे। आप ऐसे वेस्ट कपड़ों में से आप बना सकते हो और छोटे छोटे ये टुकड़े हमने यहाँ पे four point one point five inches के लिए हैं, one point five by one point five inches के। इसे यहाँ पे ऐसे अटैच कर लीजिए। देखिए दोनों जिप में हम सेम तरीका करेंगे। तो यहाँ पे स्टिच कर लिया, फिर इसे ऐसे खोलिए और यहाँ पे स्टिच कर लीजिए, जोड़ दीजिए। फिर ना प्रेस स्टिच ज़रूर कीजिएगा ताकि फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो ये पार्ट हमारा तो रेडी हो गया ना। अब ऊपर से जो कट किया था वहाँ पे अटैच करना है। देखिए ऐसे अटैच कीजिए, फिर प्रेस स्टिच कर लीजिए, ठीक है ना। तो ये हमारा काम तो हो ही गया दोनों साइड। अब आपको क्या करना है, इसे फोल्ड कर लीजिए और यहाँ से कॉर्नर से राउंड शेप दे दीजिए। यहाँ से हमने ऐसे ही सामने भी हम वही नाप लेंगे। और देखिए ये भी बहुत बहुत ही यूज़फुल है और आपको ज़रा सा भी काम का लगा है ना तो प्लीज़ लाइक कर देना। और देखिए मैंने वेस्ट पेंट का कपड़ा लिया, उसे जोड़ दिया। अब ये जो बचा हुआ कपड़ा था उसे लेना है। इसका नाप देखिए फोर्टीन इंचेस यहाँ से है और फोर्टीन इंचेस यहाँ से है। आप फिफ्टीन भी ले सकते हैं, आप जो भी जितना कपड़ा है उस हिसाब से ले सकते हैं। और दो स्ट्रिप हैंडल के लिए ली हैं हमने, फिफ्टीन बाय थ्री इंचेस की है, जिसे हमें दोनों साइड से फोल्ड करना है। देखिए ये मैं कट लगा रही हूँ, टोटल थर्टी इंचेस की थी लेकिन हमने फिफ्टीन बाय थ्री इंचेस की लेनी है। दोनों साइड से फोल्ड किया, सेंटर से फोल्ड किया और हैंडल रेडी कर लिए। इसे आपको यहाँ पे अटैच करना है। देखिए इस तरीके से आप जैसे मैं कर रही हूँ वैसे कर लीजिए। तो हैंडल अटैच हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। दो पार्ट है तो आपको साइड में स्टिच कर लेना है, ठीक है। और ये है ना जो वो बॉटम पार्ट है, तो ये स्टिच किया हुआ पार्ट और सेंटर में मार्क कीजिए यहाँ पे और पूरे राउंड में स्टिच कर लीजिए। तो ये देखिए बॉटम पार्ट रेडी हो गया, ये टॉट बैग बनकर रेडी हो गई है। और आपको मैं दिखाती हूँ ये कितनी यूज़फुल है। और यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रेस स्टिच करना है तो कर लीजिएगा और नहीं करना है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन इसे सेंटर में ऐसे मार्क कीजिए और यहाँ पे आपको जिप अटैच करनी है। और ये देखिए हमने जिप में भी सेंटर पार्ट लिया है और 15 इंचेस की जिप ली है। तो यहाँ से लेके आपको यहाँ तक स्टिच करना है, ऐसे रखिए। और तो ये देखिए हमने ऐसे अटैच कर लिया है मार्क तक। अब दूसरी साइड से हम स्टिच करेंगे, लेकिन मार्क तक हमें सेंटर में जो मार्क किया है वहाँ तक ही आपको स्टिच करना है। अब देखिए जिप को आप यहाँ से कर लीजिए ओपन, और ध्यान रखना जिप आप बैग को सीधा करके अटैच करना और यहाँ से आपको रनर डाल देना है।
देखिए मैंने रनर डाल दिया, इसे अंदर पुश कर दिया और ये देखिए अब हम ना ये नीचे का पैक करेंगे ताकि रनर निकल ना जाए। तो कैसे कर रहे हैं देखिए, यहाँ पे ये छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए और देखिए ऐसे रखिए, दोनों साइड से फोल्ड कीजिए और यहाँ पे स्टिच करें। फिर इसे ऊपर की ओर ले लीजिए और ऐसे फोल्ड करके इसे स्टिच कर ले। इससे क्या होगा कि आपका रनर बाहर निकलेगा नहीं, ठीक है ना। तो ये काम हमारा हो गया। अब देखिए क्या, इसे कर लीजिए सीधा। अब देखिए इसे ऐसे फोल्ड करते जाइए, बस ऐसे ही दोनों साइड से, ठीक है ना। ये फोल्ड हो गया। अब आप ना यहाँ से स्टिच करिए, सॉरी इसे जिप को लॉक कीजिए, ठीक है ना। तो ये छोटा सा क्लच बैग बन गया, बटवा बन गया, जिसमें आप अपना पैसा रख सकते हैं और जब चाहे तब बड़ा कर सकते हैं। तो आपको ये दोनों आइडिया कैसे लगे मुझे ज़रूर से बताइएगा। मिलते हैं ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।